है दोस्तों वेलकम है channel Tarun mechanical blog. तो ये मैं एक नया video लेके आया हूँ, जो है, जो Pani uthanebala motor होता है तो मोटर का Pam कैसे बनाता है, उसका फुल video में दिखा रहा हूँ आप लोगों को। चलिए, आप लोग देखते रहिए। ये देखिए, पहले मोटर का हम खोलते हैं, उसका Pam खोलते हैं। तो Pam को क्या हुआ है, वो दिखाते हैं आप लोगों को। ये देखिए, इसका Pam का जो फ़ैन होता है, ये फ़ैन पहले खोलेंगे, सत्रह नंबर बोल रहे, इसको खोल देंगे। तो इसको खोलने के बाद ये फ़ैन भी खोल देंगे। ये फ़ैन खोल दिया देखिए। तो ये फ़ैन खोलने के बाद फिर से एक बार चेक कर लेता हूँ कौन सा कौन सा ख़राब हुआ है। फ़ैन तो ठीक ही है। तो इसका जो Pam का जगह होता है वो फ़ैन पूरा बिल्कुल ठीक है। तो ये जगह देखिए पूरा घिस गया है। हाँ तो इसको कैसे ठीक करेंगे वो दिखाएंगे आप लोगों को। पूरा घिस घिस के पूरा ख़राब हो गया। ऐसे फ़ैन ठीक है, फ़ैन का ख़राब नहीं हुआ है। Pam का जो फ़ैन होता है एल्यूमिनियम पीतल का, वो ठीक ही है, वो कुछ नहीं हुआ है। तो ये देखिए मोटर ठीक ही चल रहा है, पूरा पिकअप चल चलता है, लेकिन पानी ठीक से नहीं उठता है। तो इसको क्या करना पड़ेगा, तो चलिए देखिए, ये पूरा देखिए यहाँ पे भी पूरा कचरा जम गया, तो इसको भी साफ़ कर लेते हैं हम। पूरा स्कूलर के टुकड़ा से पूरा साफ़ कर देंगे, अंदर में कोई कचरा नहीं रहना चाहिए। तो पूरा साफ़ करना पड़ेगा। साफ़ करने के बाद ये देखिए अभी हम इसको एमसील से बनाएंगे। ये देखिए एमसील लेके आया तीस रुपया वाला, दस रुपया वाला से नहीं होता है वो, दस रुपया वाला थोड़ा कमज़ोर होता है एमसील। तो तीस रुपया वाला लेके आया, तो इसको मिक्स करेंगे एक साथ। तो मिक्स करने के बाद इसको आराम से बनाएंगे, पूरा टन टना टन कर देंगे हम। तो चलिए देखिए एकदम पूरा पूरा मिक्सचर करना चाहिए। पूरा मिक्सचर करके एक वाइट एक ब्लैक होता है, वो दोनों मिक्सचर करके पूरा ब्लैक हो जाएगा। पूरा ब्लैक हो गया। तो अभी इसको क्या करेंगे, इसमें एमसील लगाएंगे धीरे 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 धीरे। इसमें पूरा बिल्कुल अच्छी तरह से लगाना चाहिए। ये देखिए पूरा पेस्ट बना लिया हमने। तो अब बिल्कुल धीरे धीरे देना पड़ेगा। ये तो ऊंचा ऊंचाई थोड़ा होता है यहाँ पे, ये देखने से आप लोगों को पता चल जाएगा। इसको हम एमसील के देखे पूरा फिनिशिंग करना पड़ेगा यहाँ पे। तो ये देखिए पूरा एमसील लगा रहे हैं हम धीरे धीरे, थोड़ा थोड़ा पानी पानी उंगली में थोड़ा एमसील लगा के थोड़ा पानी लेना चाहिए। उंगली में पानी पानी सिर्फ थोड़ा थोड़ा भिगो के ऐसे थोड़ा हल्का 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 थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे पूरा जो एमसील होता है उसको लेवल करना पड़ता है, ताकि ज़्यादा ऊपर ना हो, ज़्यादा नीचे भी ना हो, सेम सेम होना चाहिए। तो थोड़ा ऊंचा ऊंचाई करके देना पड़ता है। ऊंचाई करके देखे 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 क्या करना पड़ेगा, वो जो फैन होता है पीतल का, वो फैन से इसको हम पूरा फिनिशिंग कर देंगे। चलिए देखिए ये एमसील लगा रहे हम।
तो इसका हमसे इस ये मोटर देखो थोड़ा पानी देके थोड़ा हम पूरा फिनिशिंग करें हम।
ভিডিও এক ঘন্টা সাড়ে
तो पानी देने से बहुत फिनिशिंग बहुत अच्छी तरह से होता है। ये देखिए
আমি অল্প একটু করে রাখ।
तो पूरा एम सील तो हम दे दिए। ये पूरा एम सील इस मोटर में हम पूरा एम सील दे दिया। देने के बाद क्या करेंगे, इसका जो यहाँ पे जो होता है, जो पाइप वाला जो पंप होता है, उसमें भी थोड़ा घिस जाता है तो यहाँ पे भी देना पड़ेगा। ज़्यादा नहीं चाहिए, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा चाहिए। यहाँ पे थोड़ा घिस जाता है, इसलिए इसमें भी थोड़ा दे देंगे। और इसको इसको ब्लेड के टुकड़े से इसको हम फिनिशिंग कर देंगे। तो फिनिशिंग करने से क्या होता है, एकदम बिल्कुल अच्छी तरह से ये जगह में जम जाता है। ये देखिए, इसको थोड़ा स्क्रू से फिनिशिंग करना पड़ता है, क्योंकि ज़्यादा ऊपर होने से भी नहीं चलेगा। ये देखिए, यहाँ पे भी पूरा फिनिशिंग करके दे रहा हूँ। तो इसका एम सील दे के पूरा फिनिशिंग करना पड़ता है। तो जब फिनिशिंग हो जाएगा, तब इसको हम क्या करेंगे, इसका पंप का जो पीतल का जो पंखा होता है, उसको फिटिंग करेंगे। उसको फिटिंग करके दोनों तरफ़ से प्रेशर दे के पंखा जो पीछे का पंखा जो तो होता है, उसको घुमाएँगे हम। तो घुमा के क्या होगा, जो ऊँचा ऊँचा ऊंचाई ऊंचाई जो फिनिशिंग नहीं होता है, वो पंखा से थोड़ा काट काट करके फिनिशिंग हो जाता है। हाँ तो ये देखिए, इसको पहले हम पूरा एम सील लगा देंगे। एम सील लगाने के बाद इसका पंखा जो होता है, पंखा को भी हम फिटिंग कर देंगे। ये देखिए, यहाँ पे फिनिशिंग हो गया। इसका राउंड जो होता है, राउंड पे, राउंड भी थोड़ा खींच जाता है। तो इसलिए क्या करना पड़ता है, राउंड को भी थोड़ा थोड़ा एम सील देना पड़ता है। थोड़ा थोड़ा दे के ये देखिए, यहाँ पे पूरा फिनिशिंग हो गया। पूरी अच्छी तरह से फिनिशिंग कर दिया हमने। ये देखिए, एकदम पूरा बिल्कुल एकदम बढ़िया। ये ये जो ये जो, ये जगह जो होता है तो ये जगह अच्छी तरह से बनाना पड़ता है। इसको थोड़ा एकदम पूरा, ये देखो, ये जगह पूरा बिल्कुल अच्छी तरह से होना चाहिए। स्कोर स्कोर सिस्टम होना चाहिए, क्योंकि यही यही जगह पे आके पानी अटक के ऊपर जाता है, ताकि पानी इधर उधर जा ना सके, पानी अंदर डायरेक्ट घूम के डायरेक्ट पानी पाइप के बाहर जाना चाहिए। तो ये पंखा हम फिटिंग कर रहे हैं। तो पंखा से पंखा की तरह, पंखा की मदद से क्या करेंगे, ये एम सील जो होता है, एम सील को पूरा फिनिशिंग कर देंगे। ये देखिए पूरा एम सील घिस जाएगा। ये देखिए इस तरह से दोनों तरफ़ से घुमाना चाहिए। घुमाने के बाद पूरा क्या होगा, पूरा एम सील घिस जाएगा। यह भी पूरा फिनिशिंग कर दिया हमने ऊपर भी, और ऊपर भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो पंप जो होता है पाइप वाला, वो फिर देखिए इसको पूरा हम उसका जो पूरा खींच दिया हमने, तो ये थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा निकलेगा अभी। तो ये वाला हम क्या करेंगे, हस्का ब्लेड की मदद से पूरा साफ कर देंगे साइड साइड वाला। ये देखिए बिल्कुल धीरे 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 करना चाहिए, ज़्यादा हड़बड़ी करने से ये ख़राब हो जाता है। ये देखिए थोड़ा साइड साइड में भी देना चाहिए। देने के बाद क्या होगा, इसका जो इसका जो पीतल का जो पंखा होता है, वो पंखा से थोड़ा फिर से हम साफ़ कर देंगे। ये देखिए, साइड साइड में थोड़ा उठ गया, घिस गया था, इसको हम फिर से मेकअप कर देते हैं। ऐसा करने से क्या होगा, आपका जो मोटर का जो पावर है, वो पावर सेम सेम रहेगा, कोई कम कम ज़्यादा नहीं होगा। ये देखिए, पूरा एकदम बिल्कुल अच्छी तरह से कर दिया। तो ये साइड वाला जो है, ये साइड आपको बिल्कुल पूरी फिनिशिंग करके रखना पड़ेगा, पूरा स्क्वायर सिस्टम से रखना पड़ेगा, ताकि यहाँ से पानी बाहर ना निकले। तो ये देखिए, ये हो गया पूरा फिनिशिंग। तो इसको अभी क्या करेंगे, इसको और दूसरा वाला जो है, दूसरा वाला को भी फिनिशिंग करना पड़ेगा। ये देखिए, थोड़ा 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 ये बहुत नाजुक काम होता है, धीरे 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 करना पड़ता है। ये देखिए, पूरा हो गया फिनिशिंग। अगर आप लोगों का भी मोटर ख़राब होगा तो लेके आना, बिल्कुल अच्छी तरह से बना दूंगा मैं। ये देखिए, लेकिन थोड़ा टाइम चाहिए, क्योंकि मेरा तो बाइक का जो काम होता है वो भी करता हूँ, तो ये फ्री टाइम में मैं इसको भी बनाता हूँ। तो ये वाला मेरा घर का मोटर था, तो इसलिए मैंने सोचा कि वो दूसरे आदमी को क्यों पैसा दूँ, तो खुद ही बना लेता हूँ। ये देखिए, ये वाला हो गया फिनिशिंग। तो अभी फिर से इसको देखना पड़ेगा कि फिनिशिंग कैसा हुआ। ये ऊपर वाला जो है, ऊपर वाला भी अच्छी तरह से फिनिशिंग कर देना पड़ता है। ये देखिए, इसको फिर से लगाएंगे, लगा के इसका ट्राई करेंगे कि इसका अच्छी तरह से हुआ कि नहीं। ये देखिए, ये हो गया। तो ये घुमा के, घुमा, घुमाने के बाद जब खोलेंगे, खोलने के बाद जो एम सील इसमें पंखा में लगा रहेगा वो भी साफ़ करना पड़ता है, वो भी साफ़ करके पूरा फिनिशिंग करना पड़ता है। तो इसी तरह ये जब हो जाएगा तो दूसरी साइड जो होता है पाइप वाला साइड, उसको भी हम फिटिंग करेंगे। उसको भी फिटिंग करके नट टाइट करके पूरा घुमा घुमा के उसको भी क्लियर करना पड़ता है। इससे सेम टू सेम इसके तरह से, इस तरह से उसको भी फिटिंग करके पूरा घुमाना चाहिए, ताकि उसमें भी ऊंचा नीचा ना रहे। नहीं तो एमसील सूखने के बाद ये आपका मोटर डायरेक्ट लॉक हो जाएगा अंदर जब नट टाइट देंगे। तो इसलिए उसको भी पहले ही घुमा लेना चाहिए, जब एमसील कच्चा कच्चा रहता है तभी घुमा लेना चाहिए। घुमाने से क्या होता है, ये पूरा फिनिशिंग हो जाता है। ये देखिए, अभी इसको भी फिटिंग करेंगे, इसको भी थोड़ा घुमा घुमा के इसको भी पूरा फिनिशिंग कर देंगे। ये देखिए, इसको कर देंगे फिटिंग, तो इसको भी थोड़ा घुमाएंगे।
Oh,
तो अभी हो गया हमारा पूरा मोटर फिटिंग, मोटर क्लियर हो गया। तो अगर मेरा video अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।